Hi everyone, welcome to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और Couple Special या बोल सकते हैं love advice वाला वीडियो। ये क्वेश्चन बहुत सारे लड़कों का मेरे पास आता है कि मैम एक लड़की को एक लड़के में क्या पसंद होता है, या फिर एक लेडी जो है वो एक मर्द की तरफ कब आकर्षित होती है, कैसे आकर्षित होती है, कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है उसे। इस तरह के क्वेश्चन मेरे पास कई बार आए हैं, तो आज हम इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, सारे पॉइंट्स ध्यान से ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि बहुत जल्दी हो सकता है मेरी बात का आप गलत मतलब निकाल लें। तो मेरी सिर्फ एक लाइन सुन के गलत मतलब नहीं निकालिए, पूरी बात मेरी सुन लीजिएगा और ताकि आपको सही उसका मतलब समझ में आए कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आप और भी ऐसे वीडियोस देख पाओ। आइए शुरू करें, लेट्स गेट स्टार्टेड। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो अक्सर आपने मुझे ये कहते सुना होगा कि हर लड़की डिफरेंट होती है, हर लड़की की पसंद नापसंद अलग होती है और आप अपनी पार्टनर से पूछो कि उसे क्या पसंद है, उसे क्या अच्छा लगता है, ताकि आप सही एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन निकाल पाओ कि आपकी पार्टनर आपसे क्या चाहती है। लेकिन जो लोग सिंगल होते हैं, जिनकी अभी कोई पार्टनर ही नहीं है, वो अपनी एक ऐसी पर्सनैलिटी बनाना चाहते हैं जिससे कि ज़्यादातर लड़कियाँ अट्रैक्ट हो उनकी तरफ, लड़कियाँ उनको पसंद करें। तो वो अपनी पर्सनालिटी कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। देखो, आ, हर किसी के, जैसे मैंने कहा, पसंद अलग हो सकते हैं। किसी को बाल अच्छे लग सकते हैं, किसी को आंखें अच्छी लग सकती हैं, किसी को फेस अट्रैक्ट करता है तो किसी को बॉडी अट्रैक्ट करती है, किसी को पर्सनैलिटी आपकी पसंद हो सकती है, कोई आपका जो एजुकेशन है या आपका जो हार्ड वर्क है या फिर आप आ, किस ओहदे पे हो या आप कितना कमाते हो, हर किसी की अलग अलग चॉइस हो सकती है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि थोड़ा सा अपनी पर्सनालिटी को इम्प्रूव करना है। पर्सनालिटी को इम्प्रूव करने के लिए आप क्या कर सकते हो कि आ, सबसे पहले तो अपने ड्रेसिंग सेंस पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। ड्रेसिंग सेंस को आप बेटर करने की कोशिश कर सकते हैं। कलर कॉम्बिनेशन जो आप पहनते हैं उसे थोड़ा सा ध्यान दे के पहनिए कि बहुत ज़्यादा भड़काऊ से कलर ना हो, अजीब से मैचिंग ना हो। थोड़ा सा आप इस चीज़ का ध्यान रख सकते हैं। मेरी एक वीडियो भी है मेंस ड्रेसिंग के ऊपर, Styling टिप्स मैंने उसमें शेयर किए हुए हैं, आप वो वीडियो भी देख सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी। इसके अलावा आप अपनी कम्युनिकेशन बेटर कर सकते हो। एक बात करने का तरीका भी बहुत ज़्यादा इम्प्रेस करता है एक लड़की को। ज़्यादातर लड़कियां मैंने देखी हैं कि जो आपकी केयर करे, आपको बातों ही बातों में कैसे आपकी टेक केयर करता है, आपको अच्छी कॉन्वर्जेशन आपके साथ करता है, वो अट्रैक्ट करता है लड़कियों को। तो अपनी कम्युनिकेशन थोड़ा सा बेटर करने की कोशिश कीजिए। सही अच्छे वर्ड जो होते हैं उनको अपनी वोकेबलरी में शामिल कीजिए। चाहे आप इंग्लिश में बात करें या हिंदी में, वो मैटर नहीं करता, लेकिन उस पर्टिकुलर लैंग्वेज पे कमांड आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। आपके जो वर्ड हैं वो थोड़े से जो पढ़ी लिखी सभ्यता में वर्ड यूज़ किए जाते हैं वो आप यूज़ करिए और थोड़ा सा मैनर्स सीखिए। मैनर्स जो हैं वो भी एक लड़की को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर सकते हैं और जो लोग गंदे संदे रहते हैं और अनहाइजीनिक हैं वो थोड़ा सा कम अट्रैक्ट करते हैं। वहीं अगर आप हाइजीन मेंटेन करते हो, खुद को साफ़ रखते हो, क्लीन रखते हो, तो वो भी अट्रैक्ट करता है, एक आपकी पर्सनैलिटी को उभारता है। वहीं आपके जो बाल होते हैं, आपके हेयर होते हैं, वो हेयर स्टाइल आप ऐसा रखिए जो कि आपके चेहरे से सूट करता हुआ हो। आपकी क्लीन शेप आप पे ज़्यादा अच्छी लगती है या बियर्ड ज़्यादा अच्छी लगती है, जैसा भी आप लुक करें एटलीस्ट उसे मेंटेन करके रखें। ऐसा नहीं है कि आपने दाढ़ी बढ़ा रखी है और वो उल्टी सीधी कहीं से भी बढ़ा रखी है, जो कि बहुत ही ऐसा लगता है कि ये इंसान तो अपने पे ध्यान ही नहीं देता। तो अगर दाढ़ी आपने रख रखी है, बियर्ड रख रखी है, तो उसे मेंटेन करके रखो। क्लीन शेव करते हो तो वो मेंटेन करके रखो और इन सब चीज़ों का थोड़ा थोड़ा आप ध्यान रख सकते हो, अपनी पर्सनालिटी को आप थोड़ा सा इम्प्रूव कर सकते हो। इसके अलावा अगर बात करें अंदर की पर्सनैलिटी की, तो मैं अपने एक्सपीरियंस से ये चीज़ आपको बोलूँगी कि बहुत ज़्यादा गुस्सा करने वाले लोग, झुंझलाने वाले लोग और बहुत जल्दी पेशेंस खो जाने वाले लोग नहीं पसंद आते हैं किसी को भी। और अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे भी बिल्कुल नहीं पसंद आते हैं। गुस्सा एक इमोशन है आपका, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो एक ही इमोशन बार बार आप दिखाएं। कभी कभार गुस्सा आना, किसी सिचुएशन पे गुस्सा आना समझ आता है, लेकिन बार बार हर बार बिना बात के गुस्सा, किसी और का गुस्सा कहीं और निकाल देना, इस तरीके की पर्सनैलिटी जो है वो बिल्कुल भी अट्रैक्ट नहीं करती है। तो प्लीज़ उस पर थोड़ा सा आप काम कर सकते हैं। अपना गुस्सा कैसे आप कंट्रोल करें उस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है। अगर आप ऐसे इंसान हो जिसे बहुत गुस्सा आता है, आप झुंझला जाते हो, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है, आप वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट बात करें कि जो लोग ऐसा सोचते हैं कि लड़कियां तो सिर्फ पैसे पे ही मरती हैं या उन्हीं लड़कों के पास जाएंगी जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है तो और हमारे पास तो है नहीं, तो ऐसा सोच के वो खुद को बहुत ज़्यादा डिमोरलाइज़ कर लेते हैं। अगर आपकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, उसका रीज़न ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप पे पैसा नहीं है, आप गरीब हो या आप कम कमाते हो। मैं मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी लड़कियां जो सिर्फ ऑलरेडी जिसके पास बहुत सारा बैंक बैलेंस पैसा हो उसकी तरफ जाती हैं, वो सिर्फ 10 से 15% ही होती होंगी। उसके अलावा जो मैंने बाकी की लड़कियां देखी हैं या मैं खुद अगर अपनी भी बात करूं तो वो चीज़ ज़्यादा अट्रैक्ट करती है कि आप अपने लाइफ के लिए कितने सिंसियर हो, आप कितने हार्ड वर्किंग हो, आप अपनी ग्रोथ किस तरीके से देखते हो, आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, आप एक ऐसे इंसान हो जो कुछ करना चाहता है, कुछ बनना चाहता है। ज़रूरी नहीं आपके पास बहुत सारा पैसा हो, लेकिन आपके अंदर अगर काबिलियत है, आप एक हार्ड वर्किंग हो, आप कुछ करना चाहते हो, आपके एम्बिशियस हैं, वो चीज़ ज़्यादा अट्रैक्ट करती है।
तो मैं आपको यही बोलूँगी कि बिल्कुल भी इस तरीके से मत सोचिए। जिनकी भी ये सोच होती है ना कि अरे लड़कियाँ तो पैसे वाले के पास ही जाएंगी, अरे भैया तो फिर जिनके पास पैसा नहीं है ना वो सारे फिर सिंगल ही घूम रहे होते हैं। नहीं, हर इंसान की, चाहे वो बिल्कुल गरीब वर्ग से हो, चाहे मीडियम स्टैंडर्ड हो उसका या हाई स्टैंडर्ड हो, मैंने तो हर किसी के रिलेशनशिप देखे हैं, हर किसी की शादियाँ होती हैं, हर किसी को प्यार होता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, ज़्यादातर आजकल का जो माहौल है उसमें ऐसा हो गया है कि 15 से 20% लड़कियां आपको ऐसी मिलेंगी जिनको ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पैसे वाला इंसान चाहिए हो, जिसके पास बाप दादाओं का उसका पैसा हो और ऑलरेडी वो एकदम you know मज़े करें उस पैसे से। लेकिन अभी भी ऐसी बहुत सारी लड़कियां और बहुत ज़्यादा परसेंटेज में ऐसी लड़कियां हैं जो हार्ड वर्किंग और जिनका लाइफ पे फोकस है, ऐसे लोगों को चूज़ करना ज़्यादा प्रेफर करती हैं उन लोगों के कंपैरिजन में जिनके पास बहुत ज़्यादा उनका पुश्तैनी पैसा है। तो आप अपनी काबिलियत पे ध्यान दीजिए, अगर आप पढ़ाई करते हो उस पर फोकस कीजिए, या फिर आप काम करते हो, अपनी एक जॉब करते हो, सिंसियरली उस जॉब को कीजिए और अपने गोल्स बनाइए कि अभी मैं इस पोस्ट पे हूँ तो इससे मैं ऊपर और कैसे जा सकता हूँ और क्या मैं अपनी पर्सनल ग्रोथ कर सकता हूँ मैं। तो अगर अपनी लाइफ पे आप फोकस्ड होगे ना, आप अगर थोड़ा सा भी अभी कमा रहे हो तो बहुत ही जल्दी आप उस अपने सैलरी को, अपनी इनकम को बढ़ा सकते हो। तो सिंसियर रहिए अपनी लाइफ में, अगर थोड़ा सा ही कुछ अचीव कर लिया वहीं पे सीमित मत रहिए, अपनी ग्रोथ आगे देखते रहिए हमेशा। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी और बिल्कुल भी खुद को किसी से कम मत समझिए। अपना जो हमारा कंपटीशन होता है ना वो हमारा खुद से ही होना चाहिए। हम पिछले साल क्या थे, पिछले पाँच सालों में क्या थे और अब आगे पाँच सालों में क्या होंगे, कहाँ हमारी ग्रोथ होगी, पर्सनल ग्रोथ, इनकम की ग्रोथ, हमारे जो पोस्ट है उसकी ग्रोथ, हर चीज़ का अपना एक प्लान बना के चलिए। आप का अपना एक you know plan होना चाहिए कि आपको लाइफ में क्या करना है। ऐसा नहीं कि जो चल रहा है चल रहा है, देख लेंगे जो होगा। ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा you know बिल्कुल अनअट्रैक्टिव होते हैं जिनका कोई प्लान ही नहीं होता। वहीं अगर आपका कोई प्लान होता है, आपके गोल्स होते हैं, जब आप किसी लड़की से इंटरेक्ट भी करते हो, उसको ये सब चीज़ें बताओगे कि अभी मैं ये करता हूँ, आगे मेरे ये प्लान है, उसको अट्रैक्ट करेगा ये चीज़, उसको अच्छा लगेगा ये चीज़। तो आप इस तरीके से अपने आप को अट्रैक्टिव बना सकते हैं, अपनी एक ऐसी पर्सनालिटी बना सकते हैं जो कि एक लड़की को पसंद आए, और मैं ये कहूँगी ज़्यादातर लड़कियों को पसंद आए। तो ओवरऑल अपनी पर्सनालिटी पे काम कीजिए, दिखने में भी थोड़े से आप अपना इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, अपने कपड़ों की चॉइसेस इम्प्रूव कर सकते हैं और अंदर से भी अपनी पर्सनालिटी को और उभार सकते हैं, एक अच्छी कम्युनिकेशन करने पे भी ध्यान दे सकते हैं। ये सारी चीज़ों का ध्यान रखिए and I am definitely giving you surety कि कोई ना कोई जल्दी से आपकी तरफ अट्रैक्ट ज़रूर होगा और आपकी ये शिकायत बिल्कुल भी नहीं रहेगी कि कोई लड़की आपकी तरफ अट्रैक्ट होती ही नहीं। तो इसी नोट के साथ मैं ये वीडियो ख़त्म करती हूँ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो जल्दी जल्दी से लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ में, ताकि उनको भी थोड़ी ये टिप्स काम में लाने को मिले। और मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।